आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
सपा नेताओं के डेलीगेशन ने दुष्कर्म पीड़िता के परिजनों से उनके आवास पर मुलाकात की। सपा नेताओं ने पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने का भरोसा दिया। सपा नेताओं का डेलीगेशन एत्माद्दौला शाहदरा के विकास नगर पहुंचा था।
सपा नेताओं का एक डेलीगेशन एत्माद्दौला शाहदरा के विकास नगर पहुंचा, जहां दुष्कर्म पीड़िता और उसके परिजनों से मुलाकात की। पीड़िता के पिता ने सपा नेताओं को पूरे घटनाक्रम की जानकारी दी। उनका कहना था कि आरोपी युवक का परिवार उन्हें समझौते के लिए धमकी दे रहा है।
हमारी बेटी के साथ ये दो लोग दबंग लोग आए थे आए थे और हमारी बेटी को मुँह दबा के यहाँ से उठा के ले गए।
कब की घटना है?
तेरह तारीख को ग्यारह ग्यारह बजे की मिले थे।
पुलिस से मिले आप? क्या कहा पुलिस ने?
पुलिस को बुलाया, पुलिस ने गई आरोपी को ले पकड़ के ले गई और हम भी साथ पुलिस थाने गए थे।
कौन कौन लोग थे?
अवधेश और राकेश।
रात को मेरे घर पे आए, मेरी बहन को उठा के ले गए, डरा के धमका के और मेरी बहन से बोला अगर तूने घर पे बताया तो तेरे भाइयों को तेरे बाप को जान से मार दूँगा गोली से। और मेरे बहन के साथ गलत काम किया दो जनों ने।
कौन कौन लोग थे?
एक अवधेश था और एक राकेश की थी।
पुलिस से मुलाकात की? क्या कहा पुलिस ने?
पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ़्तार कर लिया, एक आरोपी फरार है।
क्या चाहते हैं अब आप?
हम न्याय चाहते हैं।
कि पुलिस
सपा नेताओं ने पीड़िता के परिजनों को न्याय दिलाने का भरोसा दिया। सपा नेताओं ने पीड़िता से भी बात की। उन्होंने कहा कि जब तक पीड़िता और उसके परिवार को न्याय नहीं मिल जाता, वे चैन से नहीं बैठेंगे।
मुझे आज समाज के लोगों ने सूचना दी कि आज ऐसे ऐसे एक घटना यहाँ बिहारीपुर के पास हो गई है। मैंने यहाँ आके देखा तो इस पीड़ित परिवार की हालत इतनी माली है कि इनके पास खाने के लिए भी नहीं है और कुछ दबंग टाइप के लोग आए और रात को इनकी बेटी को उठा के ले गए और उस लड़की की बेटी के साथ गलत किया है, जिसमें परिवार के लोगों का कहना है कि वो आए दिन पर डेली धमकियाँ दे रहे हैं कि कंप्रोमाइज़ कर लो, अगर आपने कंप्रोमाइज़ नहीं किया तो हम आपके परिवार को जान से मार देंगे।
जैसे हमें जानकारी मिली है तो पर पीड़ित परिवार से मिलने के लिए हम लोग यहाँ पर आए। जो पीड़ित परिवार है वो डरा हुआ सहमा हुआ है। इनको अपनी जान मान का खतरा है। जैसे हम लोगों इनसे बात हुई है पुलिस से भी हमारी मुलाकात उच्च अधिकारियों से बात चल रही है और जैसी ही मुलाकात होती है, मांग ये कि पीड़ित जो है उनको न्याय मिले।
पुलिस से मुलाकात पुलिस से मुलाकात की आपने? क्या मांग है आपकी?
आपको बता दें कि 13 अक्टूबर की रात राकेश नामक युवक पीड़िता को अपने घर ले गया, जहां उसने दुष्कर्म किया। पुलिस ने पीड़ित पक्ष की तहरीर पर आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जेल भेज दिया है। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।